हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन चंगेज़ी। तो चलिए जी इसे बनाना शुरू करते हैं अब। तो इसके लिए मैंने ले लिया है वन के जी चिकन। इसे अच्छे से धो के साफ़ करके रख लिया। अभी इसे मैरिनेट करूँगी। इसके लिए मैंने एक छोटे चम्मच लिए ये एक चम्मच काली मिर्च, एक चम्मच हल्दी, नमक और लाल मिर्च भी ले ली। अभी इसे मिक्स करेंगे अच्छे से और डाल दो चिकन में इसे। इसके लिए मैंने नींबू का रस भी लिया, दो चम्मच नींबू का रस ऐड करिए और इसे अच्छे से मिक्स करें चिकन में और 10-15 मिनट इसे मैरिनेट होने के लिए रखें। अभी मैं चिकन को बनाऊँगी सरसों के तेल में, तो इसके लिए सरसों का तेल लिया। अभी एक चम्मच जीरा ऐड किया, दो तेज पत्ता और छोटी इलायची और लौंग थोड़े से। इसमें दो स्टार फूल भी ऐड किए। चिकन में मसाले अच्छे होने चाहिए तभी टेस्ट अच्छा आता। तो ये मैंने अदरक, लहसुन और स्प्रिंग अनियन का पेस्ट बनाया जो कि अभी ऐड कर दिया। अभी मैंने इसमें प्याज भी ऐड कर दिया। मैंने पाँच लिए थे प्याज बड़े साइज़ के और हरी मिर्च भी ऐड कर दी। अच्छे से प्याज को और मसाले को अच्छे से भूनें। इसमें अभी मैंने काजू भी ऐड किए, तो आप भी थोड़े से काजू इसमें ऐड करें, इससे टेस्ट अलग आएगा और बहुत अच्छा आएगा। प्याज और ये अच्छे से भुन गया तो इसे अभी मैं ग्राइंड करने के लिए रखूँगी। अभी इसे थोड़ा ठंडा होने दे, तब तक हम चिकन को फ्राई कर लेते हैं। इसे मैं अब दो तीन मिनट के बाद इसमें ऐड कर दिया आप टमाटर का पेस्ट बना के। इसमें मैंने दो टमाटर यूज़ किए। ज़्यादा टमाटर नहीं डाले कि ज़्यादा खट्टी ना हो, तो इसलिए दो टमाटर यूज़ किए मैंने, क्योंकि हमने ऑलरेडी नींबू यूज़ किया है मैरिनेट के टाइम। तो अभी जो मैंने प्याज और काजू का ये पेस्ट बनाया तो अभी इसमें ऐड कर देना ये भी। अच्छे से इसे मिक्स करें कि मसाला अच्छे से रच जाए चिकन में। अभी एक चम्मच मैंने नमक ऐड किया, आप अपने हिसाब से कम रख सकते हैं क्योंकि मैरिनेट के टाइम भी इसमें ऐड किया। और अभी एक चम्मच धनिया पाउडर और गरम मसाला ऐड किया।
थोड़ी सी लाल मिर्च आप अवॉइड भी कर सकते हैं क्योंकि पहले भी हमने ऐड करी है। और लास्ट में मैंने ये डाला चिकन मसाला। अच्छे से मसालों को मिक्स करते हैं। और इसे पकाएँ अच्छे से थोड़ी देर के लिए। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा, पक गया ये अच्छे से। मसाला भी अच्छे से रच गया। अभी इसमें पानी ऐड करूँगी। तो आप अपने हिसाब से, क्योंकि मुझे थोड़ी थिक ग्रेवी चाहिए तो इसलिए पानी मैंने उस हिसाब से कम ऐड किया। तो ये मैंने दो कटोरी ऐड किया पानी। लास्ट में फिर से इसे पकाना और देखिए जो भी हो गया तो इसमें मैंने धनिया और ये फिर से स्प्रिंग अनियन मैंने ऐड किया। अगर आपके पास नहीं है तो आप रहने दे सकते इसे। तो देखिए फाइनली चिकन बन गया और बहुत अच्छा बना। आप भी ये ज़रूर बनाएँ और अपने फैमिली मेम्बर को खिलाएँ और इन्जॉय करें। थैंक यू और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।